नमस्कार, मैं शुबम कक्षा वार्मिका शात्र गुर्मेंट हैर्स केंटरी स्कूल खन्ना शडगाल से आज आग को आजाद बारत का लोह पूरश कहे जाने वाले सरदार मल्लवाई पटेल जी के वारे में कुछ बताना जाता हूँ बारत के राजनीतिक इतिहास से सरदार पटेल के योगदान को कभी बुलाया नहीं जा सकता पटेल नवीन बारत के निर्मता थे राष्ट्य एक्ता के रैजोड शिल्पी थे देश के विकास में सरदार मल्लवाई पटेल के महत्तप को सदैव जाद रखा जाएगा देश की आजादी के संगर्ष में उन्होंने जितना जोगदान दिया उससे जादा जोगदान उन्होंने सोतंत्र बारत को एक करने में दिया बारतिय राष्ट अंदोलन को बैचारी कैवम क्रियात्मक रूप में एक नहीं दिशा देने के कारण सरदार पटेल ने राजनीतिक इतिहास में एक गोरपूरन सथान प्राप्त किया बास्तव में बै अधूनिक बारत के शिल्पी थे उनके कठोर व्यक्तितव में संगटन कुशलता राजनीती तथा राष्ट एकता के प्रती अटूठ निस्ठा थी जिस अद्मे असीम शक्ति में उन्होंने नवजात गन राज की प्रानम्बिक कठनाईयों का समाधान किया उसके कारण विश्व के राजनीतिक मन्चित्र में उन्होंने आमित सथान प्राप्त किया बारत की सोतंतर था संगरा में उनका महत्तपुरन जोगदान था सोतंतर भारत के पहले तीन वरश सरदार पटेल देश के उपपरधान मंत्री ग्रह मंत्री सूचना प्रासारन मंत्री रहे इस सबसे भी बढ़कर उनकी ख्याती बारत के रजवाडों की शांतिपूरन तरीके से वारत्य संग में शामिल करने तथा बारत के राजनीतिक एकिकरन के कारण है पटेल ने वारत्य संग में उन रियास्तों का विले किया जो समय में सम्प्रभूता प्राप्त थी उनका अलग जंडा और अलग सासक था सरदार पटेल को भारत का लोहपुरश कहा जाता है ग्रह मंत्री बनने के बाद वारती रियास्तों के विले की जिम्मेदारी उनको ही सोंपी गई थी उन्होंने अपने दायत्मों का निर्वहन करते हुए 600 शोटी बड़ी रियास्तों का भारत में विले कराया देशी रियास्तों का विले सोंतंत्र भारत की पहली उपलब्दी थी और निर्विवाद रूप से पटेल का इसमें विशेश जोगदान था राश्ट्री पिता महातमा गांदी ने उन्हें सरदार और लोहपुरश की अपादी धी थी वल्लवाई पटेल ने अजाद भारत की एक विशाल राश्ट्री बढ़ने में उलेक निया जोगदान दिया धन्यवाद